अब तक आपने देखा कैसे दोनों महाराज अपना सिंगहासन और राज से मुकुट वापस पाने के लिए अपने असली होने का फ्रमान सब के सम्मुख रखते हैं एक ही रूप के दो महाराज जैसी विकर समस्या का समाधान निकालने के लिए रामा एक युक्ति निकालता है और महामंत्री और तथाचारे को दोनों महाराज से कुछ प्रश्न पूछने को कहता है जिनके उत्तर सिर्फ असली महाराज श्री कृष्न देवराय को ही ग्यात हो स मेरी महाराज से नम्रविनिती है कि कृप्या इस स्वर्ण के हार को अपने गले में पहन कर रखे ताके वस्त्र बदलने के पश्चात हमें ग्यात रहे कि कौन से महाराज यहां पहले से विराजमान थे और कौन से ततपश्चात बढ़ारे कौन से महाराज की कहानी का दृष्टि कौन कौन सा है अनुरोध है कि समस्या का निर्णे होने तक कृपया इसे अपने गले से उतारे ना अब महाराज चाहे तो अतिति-घ्रह क्यों प्रस्थान कर सकते हैं अग्ट्रिवर ऑठ जो निकलें चलीए चल कर देखते हैं कि इन में से अतिति-घ्रह का सही मार्ग किसे पता है आप बिल्कुल सही कहे रहे हैं, पंडियत रामक्रिष्णा, चलिए. चलिए. पंडियत रामक्रिष्णा? रुक्ली, प्रश्ण कौन बताएगा? अरे, आप्टर रने दीजे, कुरुवर, अवसर्थ हाथ से निकल जाएगा. रने दीजे. हरे! इन दोनों मेंसे जिसे भी अतिदीग्रे का रस्ता नहीं पता होगा, नकली महराज वह होना चाहिए. तो उनों इतने आत्मय विशाथ से आगे बढ़ रहे हैं? देखिए, अब आगे नहीं बढ़ रहे. आगे चलने वाले महराज के चलने की गति धीमी हो रहे है. हाँ, वो किसलिए है? ताकि पीछे चलने वाले महराज उनसे आगे निकल जाए और आगे जो दाएं-बाएं वाला मोड आ रहा है, उन्हें पता चल सके की मोड़ना कहा है. दाएं या बाएं. तो आपका कहने करतात्परिया यह है कि जो आगे वाला है वो नकली. अभी तक तो ऐसा ही लग रहा है, मंत्री वार? आएं देखते हैं. चलाएं. अणित रामक्रिष्णा, आगे फिर एक बार दाए-बाएं वाला मोड आ रहा है. यदि इस पार बिना हारवाले ने फिर से दूसरे वाले को आगे निकलने दिया, तो यह प्रमानित हो जाएगा कि यही बहरूपिया है. और उसके बाद हम उसे बंदी बना करें. नहीं बना सकते, मंत्री वार्ज. क्यों? वो देखिए, अब हारवाले महाराज की गदीधी में हो रही है. बहीं, बहीं, बहीं. क्यों नहीं हो सकती है? क्यों नहीं हो सकता, गुरूजी? जब दो गधो की शकलेग जैसी हो सकती है, तो दो वेक्टियों की शकलेग जैसी क्यों नहीं हो सकती? क्यों नहीं हो सकता, गुरूजी? जी गुरुजी वारी और धनी की तो एक जैसे नहीं है गुरुजी यह तो अपमान हुआ ना गधो का ना गुरुजी तथू जी यह सब छोड़िये ना यह सोचिए कि कल दर्बार में दो एक जैसे दिखने वाले महराजाओं से आप क्या प्रश्न पूछेंगे यही तो समझ मैंने आ रहा है कि ऐसा क्या पूछें एक जटके में दूद का दूद और पानी का पानी हो जाया और पूरे विजन अगर में मारी गुद्धी मता और विलक्षन सूच-बूच का डंग का पच्छा है कि सुने न फिसरो के विचार आया है हां हाँ अच्छी बात बता है क्या विचार आया है कि यह नहीं हो सकता कि महराज का कोई जुडवा भाई हो और वह मेले में कहीं खो गया हो अर अब वापस आ गया हो बड़ा बगवास विचार है बड़ा माहान जाने, बुड़्धा भी न, गिर्किट की तरा रंग बदलता है, कुछ नहीं कर जी, हो नहीं सकता है था, हो ने को हो भी सकता था, परन्तु वो क्या है न, प्रिये, कि राजाओं महाराजाओं के जो बच्चे हैं, उस तरह खो नहीं जाया करने, संभवी नहीं और हम तो महाराज के वन्ष से भली बांती परिचे थे, उनको तो पुर्खों के पुर्खों के पुर्खों में भी कभी जुड़ूआं बालक बादा नहीं होई, हाँ, तथू, हमें एक और उपाय सुजा है, रहने दी चीप्रिये, क्यों कष्ट देने हैं अपने खाली मस् देश्कुकु, क्या विचार आया है, बताईए, हम सुन रहे हैं, क्यों न महाराज के माता पिता को यहीं बुला लिया जाए, वो तो अपने पुत्र को पहचाने में धोका नहीं खाएंगे, ना, हाँ, सो, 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 दामीनी, उनके माता पिता का दिहांत बर्शो पु हो गया समझे, हो गया इस संपूर्ण समस्या का निदान, सूज गया है हमें एक ऐसा प्रमास्त्र, जो गदापी खाली नहीं जाने वाला, इस नकली समराट का अध्यायत उकल समाप्ती, समझे, अरंत उससे पहले पूछने दीजिए प्रश्ण, इस माहमंत्री को और उस पंडित रामा किष्णा को, वो भी तो कुछ सोच कराने वाला है, और जब उनके तरकश के समस्त तीर व्यर्थ हो जाएंगे, तब हम निकालेंगे अपना ब्रमास्त्र, और प्रमानित करेंगे, व हम, अजे राज पुरहित दथा जारिटू अलिल्यामा तो पता लगा ना कि ही किस की ताल है? वही तो गुंडपे, कैसे पता लगाएं कि उन दोनों में से चाल-चल कौन रहा है और कौन चाल का शिकार हो रहा है दोनों चलते भी एक जैसे हैं तो ये पता लगाना मुश्किल है कि किसका चाल-चलन कैसा है मुझे दोनों मालाचव को देखना है क्यूं, तुझे क्यूं देखना है मेला लगा है यहाँ पे, चल हट अले, मुझे लेच, मैं यू यू पता लगा लूँगा कि कौन ता अतली और कौन ता लगाली लो बोलो, ये पता लगाएंगे जाता है क्या अब इमको क्या हुआ कह रही है, दोनों राजाओं को छेचे मा राज गद्दी पर बठा कर देख लो पता चल जाएगा कौन सही है और कौन गलत आ, क्या उपाय दिया है अम्मा, वो राज सिहासन है कोई साधारन पद नहीं है कि छे महा तक परिक्षन हुआ और उसके बाद नियुक्ती पक्की ऐसा भी कही होता है क्या भला ये सही है पहले एक महराज थे तो एक समस्या लेकर आते थे अब दो-दो महराज है तो क्या दो-दो समस्या लेकर आएंगे कहीं से दो-चार राजा और निकल आएं तो क्या समस्या सुल्जाते रहेंगे हम तो कहते हैं उठा लो क्या उठा लो अपने आभिकार की आवाज उठा लो और सभी से साथ-साथ के दो जितनी राजा उतना वेतन अब दो-दो राजा हैं तो वेतन भी दोग ना होना चाहिए, ना? यह सी ग्रेनियों जैसी बाते कर रही हो, शार्दा? ग्रेनी जैसी? परन्तु हम तो ग्रेनी है, ना? हाँ, यह भी ठीक है, होई ग्रेनी, परन्तु यह केवल तुम्हारी और मेरी समस्या नहीं है, यह संपूर्ण विजयनगर राजे की समस्या है, जो सुलजनी ही चाहिए, अन्यता अनर्थ हो जाएगा अले, तो कैसे छूल देगी ता मत्या? कोई तो नहीं पता, यह सब कुछ कल की प्रश्न परिक्षा पर ही निर्भर करता है, भख्वान करें, मंत्रीवर और आचार्य महाराज से ऐसे प्रश्न पूछें, जिनके बारे में केवल महाराज को ही पता है, हाँ, महाराणी तिरुमलंबा, यह क्या कर रहे हैं, हम पता लगाने का प्रयास कर रहे हैं, कि हमारे असनी महाराज कौन है, ऐसे? हाँ, हम तो ऐसे ही पता लगाते थे बच्पन में, जब हमें किसी को ढूड़ना होता था, महाराणी तिरुमलंबा, वो बच्पन के बाग थी, अभी महाराज बड़े हो गए, अयो, हम तो भूली गए, आप यहीं रुखे, हम अभी बड़े पुक्ले लेकर आते हैं, हाँ, महाराणी तिरुमलंबा, आपको आभास भी है कि कितनी बड़ी समस्या आन पड़ी हम सब पर, यहां हम इस चिंता में घुले जा रहे हैं कि आगे क्या होगा, और आप है कि आपको तो कुछ पड़ी ही नहीं है, एक ही चहरे के दो-दो महाराज वीचर रहे इस महल में, आपके और हमारे एक ही चहरे से दिखने वाले दो-दो सौहाग, इस बात का महत भी पता हैं आपको, क्या होगा यदि यह समस्या नहीं सुल्चीत हो, हाँ, आप बिल्कुल सत्य कहा रहे हैं, ये तो सच में बहुत कमभीर समस्या है, तो कि एक महाराज जिने हम असली समझ कर अपने बिनाए वियंजन खिला दिये, तो दूसरे महाराज, जो कि वो भी असली हो सकते हैं, उतो हमारे बिनाए वियंजन खाने से वंचीत रह और कुछ सोची समस्य के बारे में, नमन बडी महाराणी, आपको भी हमारा नमन छोटी महाराणी, आपने स्मरण किया हमें, जी महामंद्री जी, असली महाराज के संदर्व में कोई सूत्रात लगा, प्रयास जारी है महाराणी चिन्ना देवी, परंतु सच कहें तो अभी पर इतनी समानता, सच पूछिये, इश्वर का इतना बड़ा चमतकार हमने आज तक नहीं देखा, वही चेहरा मौरा, वही व्यक्तित्व, वही शारिरिक भाषा, वही तेवर, दोनों में लेश भर भी अंतर नहीं, क्या हम उनसे मिल सकते हैं, उन्हें अपने हाथ का बनाया वही एंजिन खिला सकते हैं, शमा किजे महारानी, किन्तु ये संभव नहीं, हाँ, यदि आप दोनों को महाराज को किसी खिड़की या जरोके से देखना हो, तो संभव है, और कब तक प्रतिक्षा करनी होगी हमें, अधिक समय नहीं महारानी, कल इसका निर्णे हो जाएगा कि दोनों हम शकलों में से हमारे वास्तविक महराज कौन है, आप दोनों में से जो भी हमारे वास्तविक महराज हैं, यदि उनकी अनुमती हो, तो क्या हम इस प्रश्न परिक्षा का आरंब कर सकते हैं, अनुमती है, धन्यवाद, धन्यवाद, अब वैसे तो इस राज्य का अीमारासी महादे आपने प्रश्नों से इस प्रश्न प्रश्न करने की अवश्क्ता ही ना पड़े और समस्या का हाल निकल आए महामंत्री महादे आप प्रारंभ कीजे पूचे प्रश्चन पूचे थान्यवाद गुरुदेफ माराज, हम हमारे पड़ोसी राज्य से युद्ध में हमेशा हारते थी दोनों राज्यों की बीच की नदी को पार करके हमारी सेना वहाँ जाती थी और पराजित होकर फिर से लोट आती थी तब हमारे माराज ने ऐसा कौन सा आदेश दिया कि हम युद्ध जीत गए हमारा आदेश था कि जिन सेन्य नाव तक्त और जहादों पर सवार होकर हमारी सेना इस तक से उस तक तक पहुंची थी उसे वहाँ पहुंचते ही जला दिये जाएं कारण वो युद्ध तो जीतना ही था हमारी सेना को क्योंकि वापस आने का विकल्फ हमने छोड़ा ही नहीं था उनके लिए वैसे हमारे सेना पती हमारी इस बात से आश्वस्त नहीं थे परन्तु उन्होंने हमारा आदेश का पालन किया और हमारी सेना विजई हुई पिछले घनेश महुत्सव में क्या हुआ था हमारा खांदानी पावमूली रत्न चंद्रमणी चुराया गया था कैसे पंडित रामर से तुर्टी हुई थी हमारे अगला प्रशन हमारे सेना विभाग के अस्तबल में एक व्zar है जिसका नाम कुछ और है और काम कुछ और हमारे माराज उस गोडे से विशेच नहें करते हैं क्या माराज हमें उस गोडे का नाम बता सकते हैं अभय गलत उस खोड़े का नाम है प्रकाशम नाम प्रकाशम है परन्तु वो केवल रात्री युद्ध लड़ सकता है क्योंकि उसे केवल रात्री में दिखाए देता है और हम सने से उसे अंधकारम भी बुलाते हैं अंदकारम प्रकाशम अद्भुद खोड़ा है विशले युद्ध में अपने पैरों पे 16 घातक तीर लगने के पश्चाद भी वो दौरता रहा और वो हमें अपने खेमे तक तक उशल ले आया हम से अधिक भला कौन जानता होगा प्रकाशम को हम तो यह देखना चाहते थे कि यह बहरूप्या प्रकाशम के बारे में कितना जानता है और यह अभय कौन है अमारे दक्षिणी पूर्व की सैन्य टुगडी का सबसे शक्तिशाली सबसे प्रसिक्षित हाथी अभय हमारे उत्तरी पूर्व सैन्य टल का सबसे तक्षि युद्धा सबसे आक्रमक उट विद्यूत जैशिनम जंगलों में हमारे 250 सशस्त्र खेमे हैं विजे नगर राज्य में कुल मिलाकर 165 गाउं है जिसकी आबादी है दो लाख नब्वे हजार एक सो बीस कश्मे है नब्वे नगर है और इन दोनों की कुल मिलाकर आबादी है दो लाख पचास हजार सत्य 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 हुजूर का इक्बाल बुलंद हो अब सभी हमारी फॉज के आला नुमाइंदे हैं आप सभी का यहां मौजूद होना इस बात का सबूत है कि मुद्दा कितना एहम है हालिया वाकियात के रू में कुछ बेहत दिल्चस्प वजूहत नुमाइं हो गए हैं जिनका हमें फाइदा हो सकता है हुजूर एकडम सही फर्मा रहे हैं अब दो दो बाजशा यानि एक ही शकल सूरत के दो दो कृष्णदेव महराज और दोनों यही दावा करते हैं कि वो ही विजय नगर राज्य के असल बाजशा हैं अब पूरा विजय नगर राज्य इस हम शकल के जंजाल में ऐसे उलज़ा हुआ है कि वो यह फैसला ही नहीं कर पा रहे हैं कि इनमें कौन असली है और कौन नकली अल्लाँ जिसका हमने वत रहते सई फाइदा उठाया तो विजय नगर पर हमारे मुल्क का फथे का पर्चम ले रहा तकता है बहुत आसानी से हम विजय नगर पर काबिष हो सकते हैं उसे अपना गुलाम बना सकते हैं और हम सुल्दान सम्षुदिन विजय नगर के बात्षा बन सकते हैं आमीश इसलिए विजय नगर पर हमला करने की तयारियां शुरू की जाएं सही वक्त पर विजय नगर पर हमला किया जाएगा विजय नगर पर हमारी होगूमत होगी हाँ, ऐसा पुर्सकून एहसास मैसूस हो रहा है अंदर इस ख्याल से कि विजय नगर में हमें और सदा देने को मिलेंगी अला, हुजूर, ये तो सरासर गद्दारी है विजय नगर के महाराज छिलिक किष्णी दे हो रहा है, आपके दोस्त है और उनका आप पर बहुत अकीदा है, क्या आप अपने दोस्त को भगा देंगे जंग है बाबा, जंग अब जंग में गुर्बानियां तो देनी पड़ती है और फिर हमने आप ही से तो सीखा है कि कीमत मौके की नहीं, उसका फाइदा उठाने वाले की होती है अब आभी की सीख पर तो हम अमल कर रहे हैं अलो, मेरे कर देंग मतलब हुदूर के ऐसा बैहतरीन मौका हमें फिर कभी नहीं मिलेगा बाबा बन्ने खान जी हुदूर हमले की तैयारियां शुरू की जाए जो हुप मबाश्या सलामत, चलिए अलो, अर्व चुकाने का वाक्त आगया है हुदूर